हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका टारगेट एसएससी 2020 में। आज का जो टॉपिक हमारा है जीके में, और जीके में हम बात करेंगे आज ANCIENT HISTORY के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में जो कि आपके एसएससी प्रीवियस एग्जाम में आए हुए हैं। तो इनके आने के बहुत बहुत चांसेस होते हैं, तो इसलिए ये क्वेश्चन मैंने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट किए। तो आपको जो वीडियो है प्रैक्टिस कर देखना है, उसके बाद आपको क्या है अपना स्कोर मुझे कमेंट करके बताना है, यानी इस वीडियो में आपके जितने क्वेश्चन मैंने पूछे हैं उनमें से कितने आपके राइट हैं। तो स्टार्ट करते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आज का ये है, और काफ़ी कुछ इजी क्वेश्चन भी होंगे और कुछ टफ भी होंगे, ठीक है। यानी लेवल आपका मॉडरेट होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे एग्जाम में जो 50 क्वेश्चन अगर आपके आते हैं तो 50 के 50 आपके टफ नहीं आते, उसमें कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपके ईजी लेवल के भी होंगे। तो स्टार्ट करते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। ये कहता है in which Indian religion there are, uh, 24 Tirthankar, यानी किस भारतीय धर्म में तन-, 24 जो है तीर्थंकर हैं, ए जैन में, बुद्ध में, हिंदू में या फिर सिख धर्म में। तो राइट आंसर हो जाएगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर 1 इसका राइट हो जाएगा। जैन धर्म में कितने तीर्थंकर हैं, 24। क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसमें मैं डिटेल में बात नहीं करता हूँ इस वीडियो में, क्योंकि ये प्रैक्टिस के लिए वीडियो है, तो इसमें डिटेल में बात नहीं करेंगे, क्योंकि मेरा तो टारगेट होता है कम टाइम में ज़्यादा क्वेश्चन कराने का। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, सांची में जो बौद्ध स्मारक है डैश में है, तो कहाँ पर है वो बताना है। तो, अ, ऑप्शन नंबर 1 है कर्नाटक में, या फिर मध्य प्रदेश, या फिर महाराष्ट्र, या फिर राजस्थान। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, यानी मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसी टाइप के क्वेश्चन जो है अब आ रहे हैं। गौतम बुद्ध की मृत्यु के तुरंत बाद जो है किस बौद्ध परिषद का आयोजन किया गया था, तो बताना है। चार बौद्ध परिषद जो फेमस थी गौतम आपके बौद्ध धर्म में, तो बताना कौन सा वाला स्टार्ट किया गया जैसी गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई उसके तुरंत बाद। फोर्थ वाला या फिर थर्ड वाला या फिर सेकंड वाला या फिर फर्स्ट वाला। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका राइट आंसर हो गया, पहली बौद्ध सभा हुई जैसी गौतम बुद्ध की मृत्यु के बाद। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, डैश यानी बताना है कहाँ पर जो है एक मठ और शैक्षिक संस्थान के पुरातात्विक अवशेष मिले हैं या फिर, आ, शामिल हैं, ये बताना है। ऑप्शन नंबर 1 नालंदा में, या फिर रानी की वाव, थर्ड है आपका हिल फोर्ट्स ऑफ राजस्थान, या फिर फतेहपुर सीकरी। तो बताना इसका राइट आंसर क्या है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, यानी नालंदा में जो है एक मठ और शैक्षिक संस्थान के पुरातात्विक अवशेष जो है शामिल हैं। नेक्स्ट है संथारा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संथारा डैश समुदाय का एक धार्मिक अनुष्ठान है, तो बताना कौन से समुदाय का है, सिख का या फिर जैन का या फिर जैन का या फिर बुद्धिस्ट का। तो राइट आंसर हो जाएगा संथारा जो है एक धार्मिक अनुष्ठान है, ऑप्शन नंबर थर्ड यानी जैन का। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इंपॉर्टेंट आपको क्वेश्चन लगता है, सभी इंपॉर्टेंट है, बट जो आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है उस चीज़ को नोट कर लेना। बट आपको सभी क्वेश्चन नोट करने हैं क्योंकि सभी मैंने सेलेक्ट किए हैं प्रीवियस एग्जाम्स से।
नेक्स्ट है कि किसने जामा मस्जिद बनाया, तो ऑप्शन नंबर वन है गुरु रामदास या फिर शाहजहाँ या फिर राव जोधा जी या फिर आपका महात्मा गांधी। ठीक है, one two three four option में से राइट आंसर हो जाएगा question number option number second, यानी शाहजहाँ ने जामा मस्जिद का निर्माण कराया था या जामा मस्जिद बनाया है, तो वो किसने बनाया, शाहजहाँ ने। कोई भी क्वेश्चन में डाउट होता है तो कमेंट में उस चीज़ को जरूर पूछना आप। नेक्स्ट है घुमुरा। घुमरा डैश लोक नृत्य है। फोक डांस किसी भी आपका स्टेट का आ सकता है, इसलिए फोक डांस जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ मैं यहाँ पे वीडियो में करा दूंगा, कुछ आपको खुद करना है। ल्यूशन जी के है, वहाँ पे आपके जितने बहुत सारे जो स्टेटों के आपके फोक डांस मिल जाएंगे, तो वही आपके इंपॉर्टेंट है, उससे बाहर आपका नहीं आने वाला, तो वहाँ से आप इस चीज़ को टॉपिक को क्लियर कर सकते हो। घुंघरू फिलहाल हमें बताना है कि घुंघरू जो है कौन से आ, जो फोक डांस है वो बताना है कहाँ का है, उड़ीसा का या फिर आंध्र प्रदेश या फिर जम्मू कश्मीर या फिर महाराष्ट्र। तो राइट ऑप्शन आ जाएगा इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर वन, यानी ओडिशा का जो फोक डांस है वो है घुमुरा घुमुरा। नेक्स्ट है चंद्रगुप्त मौर्य डैश के एक उत्साही अनुयायी थे, तो ये बताना है किसके अनुयायी थे, सिखों के या फिर जैन के या फिर बुद्ध के या फिर जैनिज्म के। तो राइट आंसर बताना है क्या होगा, चंद्रगुप्त मौर्य जो अनुयायी थे वो है ऑप्शन नंबर सेकंड राइट हो जाएगा, यानी जैन के। ठीक है, तो इसका right option number second right answer हो जाएगा जैन के। नेक्स्ट है गिद्धा। गिद्धा बताना कि किस राज्य का लोक नृत्य है और काफ़ी यहाँ पे फेमस भी है गिद्धा, तो बताना राजस्थान का, यूपी का, पंजाब का या फिर बिहार का। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड यानी पंजाब का। नेक्स्ट है बताना है मोहिनीअट्टम किस राज्य का नृत्य रूप है, यानी लोक नृत्य बताना है कि मोहिनीअट्टम जो है किस राज्य का है, यानी Mohiniyattam is a dance form of which state, यानी ऑप्शन नंबर वन है आपके पास ये है आंध्र प्रदेश, सेकंड है असम, थर्ड है केरला या फिर फोर्थ है त्रिपुरा। तो मोहिनीअट्टम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और रिपीट भी हुआ है क्वेश्चन और इजी भी है, option number third right answer हो जाएगा केरला। नेक्स्ट है हमारा लावड़ी एक लोक नृत्य है, यानी Lavani is a folk dance of dash कौन से स्टेट का है, मणिपुर या फिर आंध्र प्रदेश या फिर जम्मू कश्मीर या फिर महाराष्ट्र। तो ऑप्शन बता राइट आंसर बताना है किसका है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ यानी महाराष्ट्र का जो है फोक डांस है, क्या नाम है उसका, लावणी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन जो the language in which Buddha preached, यानी किस भाषा में बुद्ध ने जो है प्रचार किया था, तो बताना ये हिंदी में, उर्दू में, पाली में या फिर हैब्रू में। तो राइट आंसर हो जाएगा और इजी भी है ये, ऑप्शन नंबर थर्ड राइट हो जाएगा पाली भाषा में। इसमें आपका स्कोर अच्छा आना चाहिए क्योंकि क्वेश्चन मैंने कुछ यहाँ पे मॉडरेट लेवल के ले रखे हैं या मॉडरेट से कम भी मैंने कुछ लिए हैं। अगर जैसे थर्टी क्वेश्चन है तो थर्टी में से फिफ्टीन ऐसे होंगे जो आपके ईजी है, तो कहीं ना कहीं आपका स्कोर जो है ट्वेंटी प्लस इसमें होना चाहिए। तो स्कोर भी ज़रूर कमेंट करना क्योंकि यहाँ पे जीके का लेवल थोड़ा यहाँ पे इसमें मॉडरेट रखा है, तो यहाँ पे आपके जो मार्क्स हैं वो स्कोर जो है अच्छा आना चाहिए। नेक्स्ट है अशोक बताना किस वंश का राजा था, तो Ashoka was a king of which dynasty, तो option number one Prayudhya, option number second Haryana हर्यक वंश का, ऑप्शन नंबर थर्ड है मौर्य वंश का, या फिर ऑप्शन नंबर डी है नंद वंश का। तो बताना है कि अशोक किस वंश का राजा था, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड यानी मौर्य वंश का। नेक्स्ट है चंद्रगुप्त मौर्य डैश में पैदा हुए थे, तो कब हुए थे वो बताना है, थ्री फोर्टी बी सी या फिर फाइव सिक्स थ्री बी सी या फिर वन एट नाइन बी सी या फिर नाइन्टी नाइन बी सी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन यानी थ्री फोर्टी बी सी। नेक्स्ट बताना है कि जहांगीर जो इनका शासनकाल था वन सिक्स जीरो फाइव से वन सिक्स टू सेवन एडी में, एडी तक, तो बताना है कि was the ruler of which dynasty, यानी जहांगीर जो है किस वंश का शासक था, ए नंद वंश का या फिर हर्यक वंश का या फिर मौर्य वंश का या फिर डी ऑप्शन नंबर डी है मुगल वंश का। तो जहांगीर जो है वो शासक था कहाँ का, मुगल वंश का, यानी ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका राइट आंसर हो जाएगा। जल्लीकट्टू डैश के साथ जुड़ा हुआ है, तो किसके साथ जुड़ा हुआ है बताना है, त्रिचूर के साथ या फिर कार्तिगई के साथ या फिर ओनम के साथ या फिर पोंगल के साथ। पोंगल जल्लीकट्टू फेस्टिवल है जो मनाया जाता है, तो इस चीज़ को सर्च करना क्योंकि ये फेमस भी है और इस पे कुछ विवाद भी हुआ था, तो इस चीज़ को ज़रा देख लेना जल्लीकट्टू वाला। तो इसका बताना है कौन सा, हाँ, किसके साथ जुड़ा है, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर हो, आंसर हो जाएगा पोंगल, क्योंकि इस वीडियो में मैं डिटेल में बात नहीं करता हूँ क्योंकि ये प्रैक्टिस वीडियो आपकी। तो अब बात करना है आपका जो स्कोर है मुझे उस चीज़ को ज़रूर कमेंट करना है स्कोर को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट हमारा ये है कि भरतनाट्यम किस राज्य का जो है लोक नृत्य है। वीडियो एक बात मैं कहना चाहूँगा, यहाँ पे मैंने मैराथन की वीडियो से पहले बना रखी है, तो मैराथन की वीडियो भी ज़रूर देखना प्लेलिस्ट में जाके, प्लेलिस्ट में जाके और वीडियो भी देखना, क्योंकि हर एक वीडियो SSC STENO के लिए है और SSC STENO अगर आपका टारगेट है या फिर स्टेनोग्राफर ड्रीम है तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी अगर और एग्जाम की भी प्रिपरेशन कर रहे हो तो इंग्लिश भी आपका सभी एग्जाम में इंपॉर्टेंट रखता है और आपका जीके सेक्शन भी, तो सभी में सेम रहने वाला है। बट मैंने स्टेनो को देख के ज़्यादा यहाँ पे वीडियो बनाई है, बाकी वो और एग्जाम के लिए भी आपका इंपॉर्टेंट है। आप किसी और की भी प्रिपरेशन कर रहे हो तब भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, और स्टेनो की कर रहे हो तो फिर आपके लिए वो चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, भरतनाट्यम बताना कि किस राज्य का लोक नृत्य है। देखिए काफ़ी इजी क्वेश्चन यहाँ पे है, भरतनाट्यम किस राज्य का लोक नृत्य है। ऑप्शन नंबर वन है केरला या फिर तमिलनाडु या फिर हमारा नेक्स्ट है आंध्र प्रदेश या फिर ऑप्शन नंबर डी बताना है उत्तराखंड। ठीक है, तो भरतनाट्यम बताना है कहाँ का जो है लोक नृत्य है। तो बहुत ही आसान यहाँ पे क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर हो जाएगा कहाँ का, तमिलनाडु का। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या कहता है कि पंचतंत्र, who wrote the Panchatantra, Panchatantra जो है किसने लिखा था बताना है। ऑप्शन नंबर वन है व्यास ने, सेकंड है विष्णु शर्मा, या फिर ऑप्शन नंबर थर्ड है वाल्मीकि, या फिर दो ऑप्शन नंबर डी है आपका वज्रंकिया। देखिए यहाँ पे स्पेलिंग देख लेना थोड़ा, यहाँ पे प्रोनाउंसिएशन सही नहीं हो रही इसकी। आ, तो आ, बताना है one two three four, but इसका राइट आंसर हो जाएगा option number second Vishnu Sharma, जिन्होंने क्या लिखी थी, पंचतंत्र, ठीक है। तो right answer option number second है। बाकी फोर्थ का जो भी प्रोनाउंसिएशन होता है उस चीज़ को देख लेना, बट राइट आंसर बी हो जाएगा विष्णु शर्मा। चाणक्य जो है किसका मुख्य सलाहकार था, तो यानी Chanakya was the chief adviser of dash Babur या फिर चंद्रगुप्त मौर्य या फिर अकबर या फिर कौटिल्य। तो राइट आंसर बताना क्या हो जाएगा, तो राइट आंसर हो जाएगा option number second Chandragupta Maurya का जो एडवाइजर था, चीफ एडवाइजर, वो कौन था, चाणक्य। नेक्स्ट है Tripitaka are sacred book of, तो बताना है बुक्स ऑफ। तो त्रिपिटक पवित्र किताबें हैं किसकी, सिखों की या फिर जैन की या फिर बुद्धिज्म की या फिर मुस्लिम्स की, तो बताना है त्रिपिटक। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड बुद्धिस्ट की, ठीक है। बौद्ध धर्म और जैन धर्म बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक ये है, इनसे काफ़ी क्वेश्चन आपके आते हैं, तो ये दोनों टॉपिक भी आप कर लेना अच्छी तरह। नेक्स्ट है सिंधु घाटी सभ्यता एक डैश सभ्यता थी, तो बताना है कैसी, इन यानी Indus valley civilization was a is civilization, बताना है क्या, सिल्वर या फिर टीन या फिर गोल्ड या फिर ब्रॉन्ज। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ यानी ब्रॉन्ज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर इतने ही थे। नेक्स्ट हमारा बात करते हैं, तो नेक्स्ट ये रहा, बट यहाँ पे बात करने से पहले एक चीज़ मैं बता दूँ, यहाँ पे आ, जो SSC steno की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं जो भी स्टूडेंट, यानी ये वीडियो तो फिलहाल स्टेनो वाले जो स्टूडेंट है वो ज़्यादा देख रहे होंगे, तो स्टेनो के लिए मैं बता दूं जो आपका टारगेट है, टारगेट अपना 150 लेते हुए चलना मिनिमम टारगेट, क्योंकि यहाँ पे कट ऑफ भी अगर आप बात करें तो कट ऑफ जो है अब जैसे जैसे आपका एग्ज़ाम डिले हो रहा है वैसे वैसे कट ऑफ भी आप मानो कि कट ऑफ भी आपकी बढ़ेगी, ठीक है। तो 150 आप मिनिमम लेते हुए चलो कि 150 अगर आप कैटेगरी जनरल भी है या कोई भी कैटेगरी से आप हो जनरल ओबीसी, तो 150 टारगेट मिनिमम लेते हुए चलो, क्योंकि ये मिनिमम तभी आप जो यहाँ पे जो है सिक्योर होंगे 150, अगर आपका 150 प्लस स्कोर होता है तो। तो फिर ये हो सकता है कि आपका जो डी में है, ग्रेड डी में आपका जो है चांसेस जो है 100% हो जाएगा। बाकी सी के लिए तो आपको थोड़े ये और ज़्यादा मार्क्स यहाँ पे लाना पड़ेगा, हार्डवर्क करना पड़ेगा अगर आप जनरल कैटेगरी से हो, यानी कैटेगरी की तो बात नहीं है, बट आपका जो मिनिमम स्कोर होना चाहिए, एक जो सेफ स्कोर होना चाहिए 155 तो आपका होना चाहिए, सेफ स्कोर माना जाएगा 155। तो इसलिए थोड़ा सा कंपटीशन जिस हिसाब से इस टाइम बढ़ रहा है तो प्रिपरेशन अच्छी कर लो और यहाँ पे पूरा हार्डवर्क, ज़्यादा से ज़्यादा आपको हार्डवर्क करना है इस टाइम पे। हर एक वीडियो को यहाँ पे प्रैक्टिस के तरह देखो और इससे खुद को यहाँ पे एक टाइप से एनालाइज करो कि आपका जो इस अभी स्कोर कितना हो रहा है, उस टाइप से खुद को इम्प्रूव करो डेली। और जीके सेक्शन की तो बात करें तो जीके में कोई नहीं, अगर स्कोर कम भी होता है, क्योंकि जीके की कोई लिमिट नहीं है, तो ये तो आप जानते हो। बाकी जीके में अगर स्कोर कम भी होता है तो ऐसा कुछ नहीं है।
बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, थोड़ा टाइम लिया है क्योंकि ये भी बातें भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है। हर बार मैं ये बोलता हूँ, मोटिवेट करता हूँ ताकि आप जो है अपनी जो Target है उस चीज़ से भटको ना। तो स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अकबर ने मियान की उपाधि जो है किसको दिया था? तो to whom did Akbar give the title Mian? तो बताना ए राजा टोडरमल को या फिर मान सिंह को या फिर बीरबल को या फिर तानसेन को। तो राइट आंसर बताना क्या आ जाएगा इसका? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी तानसेन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है कि ज्ञानेश्वर जो कि तेरहवीं सदी के मराठी संत थे, जिन्होंने ज्ञानेश्वरी को लिखा और जो डैश एक पर टिप्पणी थी, किस पर ये टिप्पणी थी ज्ञानेश्वरी जो लिखा उन्होंने? तो बताना एक रामायण के ऊपर या फिर भगवत गीता के ऊपर या फिर वेद के ऊपर या फिर उपनिषद के ऊपर। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, ये भगवत गीता के ऊपर एक टिप्पणी थी। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है घटोत्कच जो कि 290 से 305 ईसा पूर्व वर्षों में शासन करता था, आ, किस राजवंश का राजा था ये बता, किस राजवंश से ये राजा था या किस राजवंश का था? ए गुप्ता डायनेस्टी का या फिर कण्व डायनेस्टी का, शुंग डायनेस्टी का या फिर मौर्य डायनेस्टी का। तो बताना है कौन से वाले का। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन यानी गुप्त डायनेस्टी से ये था घटोत्कच। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये आता है, डैश हिंदू भगवान को ब्रह्मांड ब्रह्मांड नर्तक के रूप में दर्शाता है, वो बताना क्या दर्शाता है, जो अपने दिव्य नृत्य को तांडव तांडव कहते हैं। ठीक है, यानी is a depiction of the Hindu god Shiva as the cosmic dancer who performs his divine dance called Tandav. तो बताना क्या दर्शाता है, यानी मुरुगन या फिर नटराज या फिर विष्णु या फिर वेंकटेश्वर। तो क्या दर्शाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड यानी नटराज। नटराज की आप मूर्ति देखोगे, नटराज की मूर्ति भी आपने देखी होगी, तो वही हमारा है। ठीक है, तो नटराजन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number second. Panchmahal dash में स्थित है, बताना कहाँ पे, आ, किस पे स्थित है पंच पंचमहल Panchmahal is situated in option number one है हवा महल या फिर ग्वालियर फोर्ट या फिर फतेहपुर सीकरी या फिर आगरा फोर्ट। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर थर्ड यानी फतेहपुर सीकरी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है कि नेक्स्ट है महाबलीपुरम की स्थापना जो है वो किसने की थी, यानी Mahabalipuram was founded by Raja Chola या फिर नरसिम्हा नरसिंहवर्मन या फिर चंद्रगुप्त मौर्य या फिर विवस्वन।
तो बताना यहाँ पे वन टू थ्री फोर में से कौन सा वाला आंसर यहाँ पे आएगा, यानी महाबलीपुर महाबलीपुरम की स्थापना बतानी किसने की थी। तो ऑप्शन वन टू थ्री फोर, तो राइट आंसर हो जाएगा Narasimhan Narasimha Varman. Option number second right हो जाएगा नरसिम्ह वर्मन। नेक्स्ट हम बात करते हैं द रज्म रज्मनामा एक फारसी अनुवाद है, लेकिन किसका फारसी अनुवाद है वो बताना है। महाभारत का, रामायण का, वेद वेद का या फिर उपनिषद का। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन यानी महाभारत का। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, खास महल और शीश महल का निर्माण जो है किस विश्व धरोहर स्मारक में किया गया है? ऑप्शन नंबर वन हुमायूं टॉम या फिर महाबोधि टेम महाबो महाबोधि टेम्पल कॉम्प्लेक्स या फिर कुतुब मीनार या फिर आगरा फोर्ट। तो राइट आंसर बताना है क्या आएगा। तो आ, इसका जो आएगा राइट आंसर यानी इसका आएगा क्या, हुमायूं टॉम्ब या फिर महाबोधि टेम्पल, कुतुब मीनार, आगरा फोर्ट बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ यानी आगरा फोर्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि खास महल और शीश महल का निर्माण जो है, जो विश्व धरोहर स्मारक है वो इसमें है आगरा फोर्ट। नेक्स्ट है, यमुना नदी के दाएं किनारे पर कौन सा विश्व विरासत स्थल बनाया गया है? ए ताजमहल, हवा महल या फिर हुमायूं टॉप या फिर महाबोधि टेम्पल कॉम्प्लेक्स। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन यानी ताजमहल। तो आपको क्या करना है, अब अपना स्कोर मुझे कमेंट करके बताना है कि आपका स्कोर कितना हुआ, यानी आपके कितने इसमें से क्वेश्चन जो है राइट गए हैं। तो जो जितने भी आपके क्वेश्चन राइट गए हैं उससे क्या करना है, मुझे स्कोर करके कमेंट में उस चीज़ को बताना है कि कितने क्वेश्चन मेरे इसमें से राइट हैं।